इशान के एक्सिडेंट के बाद अब वो अपने भोस्ले निवास पहुँश तो गया है लेकिन यहाँ पर लगातार उससे पूछा जा रहा है कि एक्सिडेंट कैसे हो गया वही अब भोसले परिवार को इस बात को लेकर पता चल गया है कि इशान की मुलाकात ईशा से हुई थी और खुद इशान भी ये बताते हुए नजर आया कि हाँ वो अपनी आई ईशा से मिला था लेकिन यहां पर क्यों हर कोई नहीं चाहता कि इशान और इशा की कभी मुलाकात हो और यही बात अब इशान अपने परिवार से जानना चाहेगा वो वो पूरा अतीच जानना चाहेगा कि आखिर क्यों उसकी आई इशा उसे छोड़ कर चली गई थी आखिर क्यों इशा का नाम सुनते साथ जो है घर में सभी एकदम चुप हो जाते हैं क्योंकि इशान अब और जादा बरदाश नहीं कर पा रहा उसके मन में आज भी अपनी आई के लिए प्यार तो है लेकिन वो मजबूर है कि वो अपनी आई से जब भी मिलता है तो उसकी आखे नम हो जाती हैं और वो उनसे बात ही नहीं कर पाता ऐसा क्या हुआ था अतीत में अब ये इशान जो है जानना चाहेगा हम आपको बता दे कि आने वाले दिनों में एक बड़ा ट्विस सामने आएगा जहां पर खुद इशा जो है इशान को सारा सच बता देगी इतना ही नहीं जहां एक तरफ भवानी ने सवी को आखरी वार्निंग दे दी है और साफ कह दिया है कि अब तो इस घर से बाहर नहीं निकलेगी वहीं दूसरी तरफ अब इशा इशान और सवी की शादी फिक्स कराती नजर आने वाली है तो आप लोगों को कितना इंतजार है आने वाले ट्विस का कमेंट करके जरूर बताएं लेकिन उससे पहले हमारे चैनल टीवी विंडो को सब्सक्राइब करना ना भूले